जय माता दी दोस्तों, Puja shakti में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो काफ़ी सवाल आ रहे थे कि vastu से रिलेटेड कोई बात बताइए या किचन किस प्रकार से हमारी क़िस्मत को जो है बदल सकता है। तो महिलाओं के लिए ख़ास तौर पर आज एक बहुत आसान और एक बहुत अच्छा तरीका लेकर आए हैं। आपके घर का जो चकला और बेलन होता है वो आपके जीवन में किस प्रकार से सुख और समृद्धि को बढ़ाता है। सबसे पहले ये सभी बातें जो हैं आपको लाल किताब में आसानी से मिल जाएंगी और पुरानी जो हमारे शास्त्र वास्तुशास्त्र की जो ओरिजिनल किताब्स हैं जो पुरानी हैं उनमें आपको आसानी से इनका वर्णन मिल जाएगा। तो सबसे पहले आपको ये समझना होगा किचन, क्योंकि महिलाएं वहाँ पर सबसे ज़्यादा समय व्यतीत करती हैं और कई बार आपने देखा होगा कुछ महिलाओं पर इसका असर बहुत ज़्यादा होता है कि जब वो खाना बनाती हैं या जब वो किचन में होती हैं तो अचानक उनको जो है टेंशन होने लग जाती है, सर दर्द होने लग जाता है, शरीर भारी होने लग जाता है या कई बार उनको जो है चिंताएं बहुत होने लगती हैं वहाँ पे खड़े खड़े जब खाना बनाएंगे, क्योंकि अगर सही तरीके से आपका किचन नहीं बना है तो वहाँ पर खड़े होने से महिलाओं के स्वास्थ्य पर इसका सबसे ज़्यादा असर पड़ता है, क्योंकि महिलाएं जो हैं शुक्र और अग्नि मानी जाती हैं और जो हमारा किचन होता है अगर वो सही दिशा में नहीं बनाया जाता है तो इसका उल्टा असर जो होता है महिलाओं पे पड़ता है। वहीं चकला बेलन जो होता है राहु का प्रतीक माना जाता है, तो राहु और शुक्र की युति होती है, इसके कारण महिलाओं को जो है समाज में मान सम्मान की हानि होने लगती है, धन हानि होने लगती है, अचानक जो धन होता है वो रुकने लगता है और कई बार इसका जो असर है परिवार पर भी पड़ने लगता है, कलेश बहुत होने लगते हैं, पति पत्नी के बीच में मनमुटाव बहुत ज़्यादा होने लगते हैं। परंतु अगर आप सही तरीके से तवे का इस्तेमाल करते हैं या चकल, चकले बेलन का इस्तेमाल करते हैं तो ये सभी जो चीज़ें हैं आपको सम्मान दिलाने लगेंगी, आपके जीवन में खुशहाली लेकर आने लगेंगी और सबसे बड़ी बात यह है कि आपके जीवन में जो है धन के मार्ग खुलने लगेंगे। अगर आप लकड़ी का चकला बेलन यूज़ करते हैं तो सबसे पहले तो कई लोगों की आदत ये मैंने देखी है कि वो धोते नहीं हैं। इसके अलावा चकले और बेलन पे आटे के जो छोटे-छोटे टुकड़े होते हैं वो कई बार लगे हुए रहते हैं। लकड़ी जो होता है धर्म शास्त्रों के अनुसार बहुत महत्वपूर्ण होती है आपके घर में। लकड़ी जो होती है स्थायी चीज़ों के लिए मानी जाती है, यानी स्थायी धन के मार्ग खोलती है लकड़ी। लकड़ी जो होती है उन्नति के मार्ग खोलती है, लकड़ी जो होती है घर में समृद्धि लेकर आती है। तो वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर आप देखेंगे, अगर आप इसका दुरुपयोग करते हैं, जैसे लकड़ी को आपने सही तरीके से नहीं रखा है तो यही आपके घर में कष्ट का कारण बनती है। अगर आप ध्यान देते होंगे चीज़ों पे तो अगर आपके घर में लकड़ियों में फफूंद लगी रहती होगी तो धन हानि बहुत ज़्यादा होती है, मान सम्मान की जो है हानि होती है और आपके घर में कभी भी धन रुकता नहीं है। तो ठीक वैसे ही जब आप लकड़ी का चकला और बेलन लेते हैं और उसको गंदा रखते हैं, आटा लगा हुआ रहने देते हैं या अन्न लगा रहता है उस पर, और आपने कई दिनों तक उसको धोना नहीं होता, दो दो तीन तीन दिन तक, और वो वहीं ऐसे ही रखा रहता है किचन में, तभी आपके जीवन में अचानक धन को रोकता है, क्योंकि राहु जो है दुर्घटनाएं भी कराता है, भ्रमित भी करता है, कलेश भी करता है, कष्ट भी देता है। तो आपको समझना होगा कि इसका पूरा असर और उस चकले बेलन से बनी हुई रोटी जो व्यक्ति खाता है उसके जीवन में कलेश ज़रूर होता है, वो मानसिक चिंताओं में ज़रूर घिरता है और उसके गुस्से का कारण भी यही होता है।
जो महिलाएँ सुख समृद्धि अपने किचन में रखती हैं, साफ सफाई का पूरा ध्यान रखती हैं, तो चाहे उनके पास पैसा ज़्यादा ना हो या कम हो, परंतु उनके घर में सुख शांति बहुत ज़्यादा होती है। और कई लोग ऐसे होते हैं कि उनके पास लाखों करोड़ों रुपया होता है, फिर भी उनके घर में जो है सुख शांति नहीं होती है। इसका मुख्य कारण आपके किचन का वास्तु या आपके घर में रखा तवा, चकल बेलन या जिसमें आप अन्न बनाते हैं वो चीज़ें होती है, क्योंकि वही अन्न आप ग्रहण करते हैं और जो चीज़ें मनुष्य ग्रहण करता है उसी का असर उसके मस्तिष्क पे पड़ता है। तो बहुत छोटा सा इसका नियम है। अब जो चकला बेलन होता है, कई लोग संगमरमर का यूज़ करते हैं, आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं क्योंकि संगमरमर जो है शुक्र का ही प्रतीक माना जाता है, परंतु ये टूटा हुआ ना हो इस बात का ध्यान रखें, क्रैक नहीं होना चाहिए। और अगर लकड़ी का आपका चकला बेलन है तो अगर चकला अगर फूल चुका है या उसमें फफूंद लग चुकी है या उस जैसे आपने देखा होगा कि चकले के नीचे तीन पाए लगे होते हैं, अगर वो टूट गए होते हैं तो कृपया आप उसे बदल दीजिए। और आप जो है हर महीने में एक ऐसा दिन बनाइए जब आपको उसके ऊपर थोड़ा सा जो है तेल लगाकर उसे थोड़ी देर धूप में रखना है, तो जिससे क्या होगा वो सुंदर भी दिखने लगेगा और जो लकड़ी है अगर वो मजबूत होगी तो आपके घर में भी धन की जो मजबूती है वो धीरे धीरे आने लगेगी। रात के समय या संध्या काल के समय आपको चकला बेलन आखिरी रोटी बनने के बाद हाथों हाथ धोकर रखना है। सुबह तक का वेट नहीं करना है कि मेड आएगी तो वो धोएगी, हम क्यों धोएं, ये नहीं करना है। पाँच मिनट का समय लगेगा, परंतु जैसे ही रोटी आपके घर बनती है उसके बाद उसे साफ कर कर पोंछ कर आप जो है उसे रख दीजिए, जिससे कि आपके घर में दरिद्रता जो है दूर चली जाएगी। अब कई लोग जब रोटी और रोटी बेलते हैं चकले बेलन पर तो उनके एक बहुत ज़्यादा जो आवाज़ करता है, जैसे नीचे के पाए जब टूट जाते हैं तब भी उनके चकले बेलन में से आवाज़ आने लगती है, तो वो जो ध्वनि होती है वास्तु दोष को बढ़ाती है। आपको ये भी समझना होगा। तो आपको चकला बेलन जो है इस प्रकार से उस पर रोटी बनानी है जिससे कि उसमें आवाज़ ना चाहे तो आप उसके नीचे पेपर रख लीजिए या साफ़ सुथरा कपड़ा रख के उसके ऊपर चकला रखिए और फिर रोटी बेलिए, जिससे कि आर्थिक तंगी जो है आपके जीवन में ना आए। अब वास्तु विशेषज्ञों का कहना है कि अगर आपके घर में बहुत ज़्यादा वास्तु दोष हो रहा है, किचन में वास्तु दोष हो रहा है, तो केवल आप तीन चार चीज़ों का ध्यान रख लेते हैं तो ये चीज़ें अपने आप समाप्त होने लगती हैं। चकला बेलन जो होता है महिलाओं के लिए विशेष तौर पर धन के मार्ग खोलता है, अगर वो उसे शुभ समय पर खरीद लेती हैं तो शुभ मुहूर्त में खरीद लीजिए या तो धनतेरस के समय पर खरीदिए। अगर वो समय निकल चुका है तो आप इस बात का ध्यान रखें कि लकड़ी का चकला बेलन खरीदने जा रहे हैं तो इसे पंचांग, मंगलवार और शनिवार के दिन आपको नहीं खरीदना है, ना ही दिन के राहु काल के समय इसे खरीदना है। बुधवार का दिन जो है सभी प्रकार के किचन का सामान खरीदने के लिए अति शुभ बताया गया है। इससे आपके घर में माता अन्नपूर्णा की कृपा बनती है और आपके जीवन में धन आने लगता है। अब जो महिलाएँ पहली बार तवा या चकला बेलन खरीदती हैं या ख़राब होने के बाद वो खरीद कर लाती हैं अपने घर में पुनः, तो सबसे पहली जो रोटी या तो चकले बेलन पे या रोटी पे जो बेली जाएगी या बनाई जाएगी, आपको गाय के लिए वो रोटी निकालनी है। अगर गाय आसपास नहीं है तो पक्षियों के लिए, चींटियों के लिए, किसी भी जीव जंतु को आपको ये पहली रोटी खिलाकर जो है उनका आशीर्वाद लेना है ताकि आपके घर में बरकत बनी रहे। अगर ये छोटी छोटी बातों का आप ध्यान रख लेते हैं, साफ सफाई का ध्यान रख लेते हैं, तो आपके जीवन में कभी भी आर्थिक तंगी नहीं आएगी, किचन से जुड़ा कोई भी vastu दोष नहीं होगा। साथ ही साथ जो भी मनुष्य उन चीज़ों से बना हुआ भोजन ग्रहण करेगा, बच्चों की बुद्धि बढ़ेगी, परिवार में कलेश खत्म होंगे, पति पत्नी के बीच में कलेश खत्म होंगे, साथ ही साथ उनके जीवन में धन के मार्ग अपने आप खुलने लगेंगे। इसका पूरा फायदा जो है महिलाओं को ज़्यादा देखने को मिलेगा। तो आशा है आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।